Hello, welcome to the biggest announcement. एक ai का कोर्स या फिर web development का कोर्स, हाँ, लेकिन बिल्कुल फ्री। अब ये कैसे तय करेंगे कि भैया हम क्या पढ़ें? तो देखो, एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है जो कि है एक वेबिनार का, वहाँ जाके रजिस्टर करो और हम मिलकर डिसाइड करेंगे। एक दो घंटे का वेबिनार होगा जिसमें मैं आपको सारी चीजें बताऊँगा कि एक ai कैसे बनता है, data science क्या होता है, data analyst क्या होता है, कैसे टूल्स यूज होते हैं, सुपरवाइज अनसुपरवाइज लर्निंग क्या होती है, कैसे डीप लर्निंग चलती है, ये सारी चीजों पे हम बात करेंगे और ये मैं तुम्हें सिखाऊँगा, ठीक है। उसके बाद तुम खुद डिसाइड करना कि अब हमें एक फ्री, देखो मैं कोई भी पैसे की बात नहीं कर रहा हूं, ताकि हम जितने बच्चों की हेल्प कर पाए उतना मेरे लिए थोड़ी सुकून की बात है। तो अगर मैं बात करूँ कि क्या हम पढ़ने वाले हैं तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है सारी चीजें सीखने के बाद कि हम एक web dev का कोर्स स्टार्ट करेंगे या फिर हम एक data science and ai का कोर्स स्टार्ट करेंगे, ठीक है। जैसा कि मैं ऑलरेडी तुमसे एक कम्युनिटी में बात कर रहा हूं जो हमारी यूट्यूब की कम्युनिटी है उसमें, तो उस पूरे बोर्ड को देखते अनुसार हम एक वेबिनार के बाद डिसाइड करेंगे। आप जाके रजिस्टर कर लो, ठीक है। लेकिन अभी हम बात करेंगे एक data science, एक रोड मैप की कि भैया हम कैसे और ai के रोड मैप की कैसे चलते हैं, कैसे सारी चीजें डिस्कस होती हैं, वो मैं तुम्हें बताने वाला हूं, ताकि आगे के तुम्हारे पाथ क्लियर हो जाए और पता चल जाए कि तुम्हें चीजें करनी कैसे हैं, ठीक है। तो चलो without waste time let's begin. अब हमें कैसे करना है, देखो पहले तो ये रोड मैप डिस्कस करने से पहले तुम्हें कुछ चीजें जानना बहुत ही जरूरी है। क्या जानना जरूरी है कि भैया इनमें तुम्हें हमेशा से कंफ्यूजन होती होगी कि ai क्या है, ml क्या है, डीप लर्निंग क्या है। देखो एक ऐसे सबसेट है, जब मैंने तुम्हें जावा, जेआरई, जेडीके पढ़ाया था तो काइंड ऑफ यही डायग्राम मैंने तुम्हें बताया था वहाँ पे, है ना। लेकिन यहाँ पे ai, ml, deep learning तुम्हें समझ में आ रहा होगा कि ai जो है वो आपके सारी तरीके की लर्निंग हो, चाहे वो टेक्स्ट रिकॉग्नाइजेशन हो, चाहे तुम्हारी इमेज रिकॉग्नाइजेशन हो, चाहे तुम्हारी किसी भी टाइप की हमारा डेटा हो, चाहे वो सुपरवाइज्ड हो चाहे वो अनसुपरवाइज्ड हो, इसको यूज करके हमारा ai बनता है। उसके बाद आता है हमारा ml and deep learning. तो तुम्हें समझ में आ रहा होगा कि ai इन सारी चीजों का यूज करता है, that's why it is very powerful, ठीक है। अब उसका अपने रियल लाइफ में आप कैसे एग्जांपल, मतलब कैसे यूज कर पाओगे उसको एज एन डेवलपर। अगर आप ai के फील्ड में नहीं जा रहे हो तो आपको पता है already, be a smart developer. लेकिन अगर हम इसमें जा रहे हैं ai की फील्ड में तो हम कैसे करेंगे उसको, वो सारी चीजें देख लेना फटाफट। अब देखो हम स्टार्ट करेंगे पहले कुछ प्रक्रिया से, यानी कि पहले कुछ सामग्री लगेगी जो हमें इस पूरी प्रक्रिया को स्टार्ट करेगी, यानी कि जो हमें चीजें पहले चाहिए। अब हमें चाहिए क्या पहले?
देखो, मैं ये नहीं कहूंगा कि मेरा मैथ वीक होना चाहिए, बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसके केस में तुम्हें बहुत सारी एनालिसिस लगेगी, तुम्हें हो सकता है बहुत सारी कैलकुलेशन लग सकती है, ठीक है। तो तुम्हें लीनियर अलजेब्रा जरूर लगेगा, तुम्हें कैलकुलस लगेगा। मैंने सारी मैथमेटिक्स नहीं डाली है, बट ऑब्वियसली तुम्हारी क्लास नाइन्थ से एट्थ से जो मैथमेटिक्स स्टार्ट होती है, that will help you to building a concept, और वही तुम्हें याद हो तो वो हमें हेल्प करती है, हमें आगे के जो हमारे एजुकेशन होती है, हमारी ग्रेजुएशन होती है जो तुम करते हो, तो छोटे-छोटे कंसेप्ट ही हमारा एक लॉजिक बिल्ड करते हैं। तो तुम्हें ये मैथमेटिक्स तो लगेगा ही लगेगा बाबा। अगर तुम्हें बहुत एक्सपर्ट तरीके से नहीं पता है तो मैं कहता हूँ एक मीडियोकर लेवल का तुम्हारा मैथ होना चाहिए, और नहीं है यार तो वो कर लोगे। अब तुम्हारा दिमाग इतना स्ट्रांग हो चुका है कि अगर मैं तुम्हें एक महीना दूं वो सारी मैथ्स पढ़ने का, और तुमसे तब नहीं होती थी लेकिन अभी हो जाएंगी फॉर श्योर, ठीक है। अब स्टैटिक्स, प्रोबेबिलिटी एंड ये सारी चीजें हमने पढ़ रखी हैं अलग से। अगर आप यूपी बोर्ड से हो तो एक बुक होती है स्टैटिक्स की, राइट, एक प्रोबेबिलिटी का चैप्टर होता है, ये तो आईसीएसई बोर्ड में, सीबीएसई बोर्ड में, हर बोर्ड में होता है, तो ये हमें पता होगा। पीएनसी, प्रोबेबिलिटी काफी टफ माना जाता है उस टाइम पे, लेकिन अभी आपके लिए नहीं होगा अगर मैं बोलूंगा तो। देखो एसक्यूएल, एक, एक जब आप एक Data Science और एक ai के फील्ड में जाओगे, आपके लिए एसक्यूएल उतना ही इंपॉर्टेंट होगा जितना आपके लिए एक स्टैटिक्स, मैथमेटिक्स, ये सारी चीजें हैं। बिना एसक्यूएल के आप नहीं चल पाओगे, बिकॉज आपका सारा काम डेटा से ही होगा। वो डिफरेंट डिफरेंट डेटा आप अलग-अलग सोर्सेज से लेके आ रहे होगे, चाहे वो हडूप से लेके आओ, चाहे वो आप एक, आ, मैं कहता हूँ एक डेटाबेस से लेके आओ, चाहे वो डेटा मेरा स्पीच का, टेक्स्ट का, इमेजेस का डेटा है। सो दैट्स वाई अगर आपका स्ट्रक्चरल डेटा होगा then SQL will be really helpful for you. Okay, अब बात करते हैं एक्सेल की। देखो ये कोई एक प्राइमरी स्किल नहीं है, लेकिन इसको सीखना, क्योंकि जब आप एक एक्सेल सीख लेते हो इन सारी स्किल्स के साथ में जो हम डिस्कस करेंगे, आपका एक नया पाथ खुल जाता है, ठीक है, क्योंकि it's not about only a data science. आप यहाँ से डेटा इंजीनियर, आप यहाँ से data analyst, आप यहाँ से डेटा साइंटिस्ट, कुछ भी बन सकते हो, डिपेंड ऑन योर स्किल्स, जो अभी मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। अब आगे चलते हैं भैया, कोडिंग लैंग्वेज कौन सी होने वाली है। देखो किसी चीज पे ज्यादा ध्यान मत देना, ठीक है। देखो मेरा टास्क है इन सारी चीजों को करते हैं मुझे यहां पहुंचना है ai पे, यही आप चाहते हो, हाँ मैं वहीं पहुंचाऊंगा आपको। तो मुझे पाइथन सीखनी है भैया, बहुत बढ़िया, ठीक है। इसके अलावा किसी लैंग्वेज पे ध्यान मत देना, क्योंकि this is a best language for dealing with type of data, ठीक है। मैंने दस बार बोला है जहां डेटा की बात आएगी वहां पाइथन ऑटोमेटिकली लग जाएगा। ओके, अब बात करते हैं Data Science की। देखो Data Science, मशीन लर्निंग, ये सारे कंपोनेंट हैं तुम्हारे Data Science के। अब तुम्हें बात समझ में आ रही होगी कि मशीन लर्निंग क्या सुपरवाइज, अनसुपरवाइज और रीइंफोर्समेंट लर्निंग, ये सारी चीजें यूज करता है। अब ये किस टाइप की लर्निंग है? एक्चुअल में ये लर्निंग नहीं है, ये टाइप ऑफ डेटा पे लर्निंग डिपेंड करती है। ये जब आप वेबिनार में आओगे मैं आपको सारी चीजें डिटेल में विद एग्जांपल समझाऊंगा, आ, उसके बारे में कोई चिंता लेने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं भैया डीप लर्निंग क्या होती है। तो ये तुम्हारे लिए छोटा सा होमवर्क है, ठीक है, ये रोड मैप है, बट मैं तुम्हें थोड़ी सी रिसर्च करने के लिए देना चाहता हूँ कि डीप लर्निंग में A N N, R N N, C N N क्या होता है। If you are engineer और अगर आप एक ऑलरेडी एक सी एस या फिर ए आई बैकग्राउंड से हो, इंजीनियरिंग कर रहे हो, तो you might have this idea कि ये सारी चीज़ें क्या होती हैं। ओके, आई होप ये सारी चीज़ें तुम्हें पता चल रही होंगी। ठीक है भैया, पता चल रही हैं। अब मेरा जो अगला कार्यक्रम है वो क्या है, मेरा जो अगला कार्यक्रम है वो क्या है, अब यहाँ से डेटा एनालिसिस और विजुअलाइजेशन। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, तुम्हें दिख रहा होगा, मुझे यहाँ ai पे जाना है। ये ये मेरी ai है, राइट, मुझे यहाँ जाना है। तो ये चीजें तुम्हारी ai कहाँ से आई, let me put this box down, मैं यहाँ पे आऊंगा। ठीक है, अब देखो इसको हम थोड़ी देर के लिए हटा देते हैं, इसको हम let me remove, थोड़ी देर के लिए हटा देते हैं। Okay, this also and this also. अब देखो ये है टैबलो, टैबलो की यूज होता है और पावर बीआई। मेरे पास सेट ऑफ डेटा आ गया और मैंने डेटा को विजुअलाइज करना है, मतलब एक चार्ट के फॉर्म में, एक डायग्राम के फॉर्म में, तो मुझे ये सारे टूल्स लगेंगे। यहाँ तक आपकी जो जर्नी स्टार्ट होती है वो होती है तुम्हारी एनालिस्ट की। अगर आप ये डीप लर्निंग वाला पार्ट छोड़ देते हो, मशीन लर्निंग वाला पार्ट छोड़ देते हो, आपको ये प्री रिक्विजिट पहले से पता है, आपको ये इतना पार्ट आता है। अब ना हम तो data analyst और ai की तैयारी कर रहे हैं, तो हम इन सारी चीज़ों को पढ़ेंगे, है ना। इसको आप पढ़ो ना पढ़ो आपकी मर्जी है, लेकिन I will prefer कि आप पढ़ लो। ठीक है, अब डेटा एनालिसिस से मैनिपुलेशन आपको आना चाहिए। ठीक है, इसके बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, बाद में बताता हूँ। अब इंटरनेट की चीज़ें, मैंने अभी भी क्या बोला, इंटरनेट पे दो टाइप का डेटा होता है, टेक्स्ट होगा आपका, स्पीच होगा, लेकिन majorly I categorized in text data and image data. ठीक है, मेरा टारगेट ये है। ओके, अगर मैं टेक्स्ट डेटा की बात करूंगा तो यहां पे क्या आ जाता है, एनएलपी। ठीक है, अब एनएलपी क्या होता है, प्रोसेसिंग लैंग्वेज है एक, ठीक है, एक एनएलपी, और यहाँ पे आता है डीप लर्निंग। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि एनएलपी क्या होती है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। ओके, तो अब यहां से दोनों से चीजें, अगर मैं जहां पे नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग यूज करूंगा, मैं डीप लर्निंग यूज करूंगा, तो मैं ai की तरफ जाऊंगा। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि भैया मैं ये सारी चीजें पढ़ूंगा, फिर डेटा को फॉर्मेशन करने के लिए मैं फिर से जो मशीन लर्निंग का पार्ट है वहां पे उसे ai यूज करेगा। तो यही आपको समझ में आ रहा होगा कि ये मशीन लर्निंग का पार्ट है, ये प्रोसेसिंग, डीप लर्निंग, तो ai मशीन लर्निंग को यूज करता है और मशीन लर्निंग डीप लर्निंग को यूज करता है। I think पूरा एक स्ट्रक्चर, एक पूरा रोड मैप बहुत ही शानदार तरीके से क्लियर होगा। बाकी का ये सारी चीज़ों पे कि हम एक ai का कोर्स पढ़ने वाले हैं या नहीं पढ़ने वाले हैं, हमारे फ्यूचरिस्टिक के लिए कितना अच्छा होने वाला है, क्या जॉब्स रहेंगी या नहीं रहेंगी, वो सारी चीज़ें हम इकट्ठे बैठ के एक वेबिनार में डिस्कस करेंगे। आप जाके रजिस्टर कर लो and I will see you in a webinar. अगर ये पूरा रोड मैप अच्छा लगा है दोस्त, लाइक बटन ठोक देना, सब्सक्राइब कर लेना, and most important Telegram group को कर लो ज्वाइन। वहाँ पे आप मुझसे वो ओपन है, ठीक है। You can chat with me, ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ मैं ही मैसेज कर पाऊंगा, बाकी दूसरे ग्रुप्स की तरह आप ओपनली अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो, मुझसे डिस्कस कर सकते हो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो। इट्स नॉट अबाउट कि आप इससे रिलेटेड लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम चल रही हो वो भी आप मुझसे डिस्कस कर सकते हो। अगर मैं उसके काबिल हुआ आंसर करने के लायक तो definitely I will answer. Okay, तो I will see you in next video. Till then take care, bye bye.